तो राम के लिए इस सनक और राम मंदिर को लेकर चल रहे इस उन्माद के बारे में आप क्या कहेंगे, जिसका अब उद्गाटन होने जा रहा है, आप इसे कैसे देखते हैं, क्या ये सब सही है? मुझे नहीं पता, मैं इन शब्दों का इस्तिमाल नहीं करूँगा, ये बहुत ही कठोर शब्द हैं, सनक और माद ये सब, क्यूंकि साथ आठ हजार साल बाद भी अगर कोई प्रेड़ना बना हुआ है, तो उनमें कोई बात तो जरूर होगी, एक या दो लोगों के लिए नह साल बाद भी प्रेड़ना बना हुआ है, तो कुछ तो जरूर होगा, अगर हम उसे नहीं देख पाते, तब आप कहेंगे कि ये सनक है, ये है, वो है, मैं इस पर आऊंगा, और वैसे भी, अगर राम मंदर की बात करें, तो राम के जीवन में समस्याओं की भरमार थी, और आ ये सेटल हो चुका है, सुप्रीम कोट ने सेटल कर दिया है, तो अब वो वहां मंदर बनाना चाहते हैं, ये भक्ती है, इसे उनमाद या सनक क्यों कहा जाना चाहिए, क्या ये, मैं एक और शब्द का इस्तिमाल करूंगी, जो कि फिर आप कहेंगे कि कठोर है, ये विभाज पिछले 800 सालों में जो हुआ है, वो इस धर्दी के किसी भी हिस्से में हुई अब तक की सबसे भयाना खुन भरी कहानी है, यहुदियों के साथ जो एडॉल्फ हिटलर ने किया, जो मूल अमेरिकियों के साथ उत्तरी अमेरिका में हुआ, जो कमबोडिया में हुआ, ये सब लोगों में कोई पश्टावा नहीं है, जिन्होंने ये सब किया, और बस लोग अपनी आस्था के लिए जमीन का एक छोटा सा टुकड़ा वापस चाह रहे हैं, तो ये विभाजन कारी है, क्यूं ये विभाजन कारी है? ये है, ये जमीन ही है, लेकिन मंदिर भक्तों के दिलों से बनता है, वो भूमी बस एक जमीन ही है, पर लोगों के लिए पावन है, क्योंकि वो उनका जन्मस्थान मानती है, और जाहिर है आप कोई सवाल ही नहीं बचा है, कि वहां मंदिर था या नहीं, सिर्फ ये एक मंद अगर हम इन्हें सुरक्षित नहीं रखेंगे तो भविश्य में भी द्वस्त किया जाएगा, आज भी पाकिस्तान और बांगलादेश में ये हो रहा है, फिर ये विभाजनकारी क्यूं है? क्यों हर कोई उस चीज से संतुष्ट नहीं हो सकता और अपनी चीज़ें कर सकता है? जो कुछ भी वो मानता है. मैं बिना किसी मानने ताके रह सकता हूं, पर शायद लोगों को मानने के लिए कुछ चाहिए, इसलिए वो मानते हैं, लेकिन मैं ऐसा कैसे सोच सकता हूं, कि जो म मानता हूँ, वो सही है, तुम्हारा गलत है, और तुम्हें सिर्फ इसलिए मर जाना चाहिए, क्योंकि तुम वो मानते हो, जो मैं नहीं मानता, अगर आप इसका समाधान नहीं करते, और ऐसे शब्द बोलते हैं, तो ये बस, ये सब क्या है, ये कहां से आ रहा है, आपने अती रित्र, शिव, राम, कृष्ण, इनके हजारों मंदिरों को तोड़ा गया है, उन सब के लिए कोई नहीं कह रहा, क्योंकि इतिहास को ठीक करना संभव है, और कोई सोच भी नहीं रहा है कि हम इसे फिट से ठीक करेंगे, नहीं किसी का इंट्रेस्ट है, बस इन तीनों के लि रहे हैं, कोट कोई लड़ाई नहीं है, वो एक कानूनी प्रक्रिया है, आप कानूनी प्रक्रिया को लड़ाई क्यों कह रहे हैं, आपने जीवन में कभी प्रार्थना नहीं की, या मंदिर नहीं गए, या गए तो कबसे जाना बन कर दिया, और क्या आपने शास्त्र पड़ मैं मंदिर जाने वाला व्यक्ति भी नहीं हूँ, मैंने मंदिर बनाए है, लेकिन मैं वहाँ जाता नहीं हूँ, अगर मैं मंदिर जाता हूँ, अगर वहाँ, देखे हमारे मंदिर कोई प्रार्थना स्थल नहीं है, इसी चीज से लोग पूरी तरह से चुग गए है, उत्तरी भारत में शायद ये बिलकुल खत्म हो चुका है, दक्षन में अब भी निर्देश दिये जाते हैं, यहां निर्देश ये हैं कि अगर तमिलनाडू और करनाटक में आप मंदिर जाते हैं, तो कोई आपसे ये नहीं कहता है कि भगवान से प्रार्थना करो या कुछ मांगो और ये वो, अगर आप वहां जाते हैं, तो आप बस शानती से एक जगा बैट जाएं, क्योंकि ये अलग-अलग तरह की उर्जाएं हैं, अलग-अलग तरह की प्रान प्रतिष्ठाएं हैं, आपके जीवन में कुछ विशेश आयामों को खोलने के लिए हर देवता की एक खास त प्रभाव को अपने दिल और मन में ले लें, ये आपको रूपांतरित करेगा, क्योंकि वो एक उर्जा रूप है, बहुत एक रूप बस एक ढाचा है, ये वहां है, देखने के लिए ये जरूरी है, पर जो उर्जा रूप है, आपको उसे आत्मसात करना है, क्योंकि इस सं संस्कृती में, जिसे आप हिंदू कहते हैं, दुरभागे से शब्द को बुरी तरह से बिगार दिया गया है, या शायद और उचित शब्द सनातन होगा, पर वो भी आज एक खराब शब्द बन चुका है, सनातन यानी शाश्वत, तो इस संस्कृती में कोई चीज तब तक शाश्वत नहीं है, जब तक वो सबको अपने में शामिल न करे, प्रार्थना जैसी कोई चीज नहीं है, इस संस्कृती में केवल दर्शन होता है, इस संस्कृती में अभिलाशा स्वर्ग जाकर भगवान के साथ बैठने की नहीं है, बलकि इस संस्कृती में खुद दिव् क्योंकि जिसे हम दिव्य समझते हैं, वो कुछ ऐसा है जो उससे उपर उठ चुका है जिसे आम तोर पर इंसानी क्रिया प्रतिक्रिया वाला जीवन माना जाता है। देखिए उधारन के लिए कई लोग और अखबारों में भी ऐसा लिखा जाता है कि तेंदुलकर क्रिकेट के भगवान है। क्योंकि लोगों के मन में, कम से कम उनके समय में और आज भी जो भी इंसान के लिए संभव माना जाता है, वो उससे उपर उठ गए। बस एक कमभख्त बॉल को मारके, बस इतना ही। लोग कहते हैं सद्गुरु भगवान है, आपके फालोवर्स कहते हैं सद्गुरु भगवान है। रणभुमी में भी वो शान्त है, रणभुमी में भी वो मजाग कर रहे हैं, तो हम उन्हें नमन करते हैं, जब हर कोई जीवन और मृत्यू से भैभीत है, तो जो उनसे उपर हैं हम उन्हें नमन करते हैं, अब भी मान लीजे भारतिय सीना में कोई मेजर या करनल या कोई भ गोलियों की बोचार के बीच भी वो धहरवान है, तो हर कोई उसकी पूजा करेगा, क्योंकि एक तरह से वो उपर उठ चुका है, तो इस संस्कृती में हम भगवान के पास जाना नहीं चाहते, हम खुद वो बनना चाहते हैं, और हम किसी एक को भगवान नहीं मानते, हम हर ची इवन का कोई भी अंश उनके भीतर स्रिष्टी के स्रोत के धड़के बिना घटित नहीं हो रहा है, अगर आप उसे पहचान लेते हैं, तो आप जुकेंगे, अगर नहीं पहचानते, तो नहीं जुकेंगे